दोस्तों, महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय गोरखपुर में जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है उसके पैटर्न में कुछ बदलाव किया गया है। तो चलिए जानते हैं कि अब कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का पैटर्न और सिलेबस कैसा रहने वाला है। दोस्तों, मैंने बहुत पहले ही एंट्रेंस एग्ज़ाम के पैटर्न और सिलेबस को लेकर एक प्रॉपर वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट रिटन होगा और उसमें fill in the blanks, match the following, abbreviations, true और फॉल्स और एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। लेकिन दोस्तों, अब आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम के पैटर्न को चेंज कर दिया गया है। अब आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में सभी क्वेश्चंस एमसीक्यू टाइप के ही पूछे जाएंगे और इन सभी क्वेश्चंस के आंसर के लिए आपको एक ओएमआर सीट भी दिया जाएगा। यानी कि अब आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में केवल और केवल ऑब्जेक्टिव टाइप के ही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, इन सभी बदलाव के बाद आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का पैटर्न कुछ ऐसा रहने वाला है। आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे वो रहेंगे हंड्रेड, टोटल मार्क्स होगा वो भी हंड्रेड होगा और इस एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन रहेगा वो होगा दो घंटे का। और अगर बात करें इस एग्ज़ाम के लैंग्वेज की, तो दोस्तों यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगी। इसके पहले जो अपडेट था उसमें बताया गया था कि केवल और केवल इंग्लिश लैंग्वेज में ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन अभी जो लेटेस्ट अपडेट है उसके अकॉर्डिंग आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में क्वेश्चंस देखने को मिलेगी। चाहे आपका कोई भी कोर्स हो, आपने किसी भी कोर्स के लिए फॉर्म अप्लाई किया है, आप सभी के एंट्रेंस एग्ज़ाम में दोनों ही लैंग्वेज में क्वेश्चंस देखने को मिलेगी। अगर बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो इस कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आई होप अब आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम का पैटर्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए देख लेते हैं इस एंट्रेंस एग्ज़ाम का सिलेबस कैसा रहने वाला है। तो अगर सिलेबस की बात करें तो मान लीजिए आपने BSc Nursing कोर्स के लिए अप्लाई किया है, जिसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपको ट्वेल्थ फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से पास होना ज़रूरी है। तो आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में क्लास ट्वेल्थ लेवल की फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से क्वेश्चंस देखने को मिलेगी। वहीं अगर ऐसे कोर्स की बात करें जिनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में केवल हाई स्कूल का ही जिक्र हुआ है, यानी कि ऐसे कोर्स जिनको करने के लिए आपको केवल हाई स्कूल पास होना ही ज़रूरी है, तो उसके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में हाई स्कूल लेवल के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और दोस्तों, आपने चाहे किसी भी कोर्स में फॉर्म अप्लाई किया हो, चाहे आपने नर्सिंग में फॉर्म अप्लाई किया हो या फिर पैरामेडिकल या फिर किसी भी कोर्स में, आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस के साथ-साथ आपको रीजनिंग, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, ये था आपके कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का पैटर्न और सिलेबस। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। फिलहाल वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।